जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल commando academy में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको मेरी पूरी की पूरी जो जर्नी है वो बताने वाला हूँ कि मैं कहाँ से कहाँ तक पहुँचा, कौन कौन से दिन देखे हैं आज तक की मेरी जर्नी, जो आपके लिए बहुत ही मोटिवेशनल जर्नी है। ठीक है, ये मेरी पूरी रियल लाइफ है जो मैं आपके सामने खोल रहा हूँ। इससे आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी कि जीवन में निराशा, फेल, फेलियर, इनके मिलने से क्या होता है क्या नहीं। आपको विथ प्रूफ में हर एक चीज़ दिखाने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। आप एंड तक देखिए, आपके बहुत सारी चीज़ें आपको हिम्मत देगी, क्योंकि जो जीवन हमने जिया है शायद आप उस जीवन में अभी हो ही नहीं, तो आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है इस वीडियो से। एंड तक जरूर देखिए दोस्तों। सबसे पहले कि सोच क्या रहा है, मेहनत कर, इस बार वर्दी तेरी होगी। ठीक है, देखो दोस्तों, सबसे पहले मेरी एट्थ क्लास की मार्कशीट आपके सामने। एट्थ क्लास की मार्कशीट में आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि एट्थ क्लास में जो मेरे परसेंटेज थे, एट्थ क्लास में जो मेरे परसेंटेज थे वो आपको मैं दिखा रहा हूं सबसे पहले। तो दोस्तों एट्थ क्लास में मेरे, ये देखो, एट्थ क्लास में मेरे 56 परसेंटेज थे। कितने? 56% थे, यानी 56% थे, मात्र 56% थे मेरे। आपको मैं एक और बता दूं, कक्षा आठ में यानी एट्थ क्लास में मैं एक बार फेल भी हुआ हूं। क्या हुआ हूं? एक बार फेल भी हुआ हूं। क्लास एट्थ में मैं एक बार फेल भी हुआ हूं। क्यों? क्योंकि मैंने सोचा एक बार बढ़िया से पढ़ते हैं आठवीं क्लास को, तो एक बार फेल हो गया। ठीक है, फिर दोबारा में मेरे कितने प्रतिशत बने? छप्पन प्रतिशत। तो बहुत सारे बच्चे निराश हो जाते हैं कि उनकी मतलब उनको कुछ आता नहीं है, ये नहीं होता, तो बताते हैं यहाँ से शुरुआत। ठीक है दोस्तों, तो छप्पन प्रतिशत बने मेरे क्लास एट्थ में। उसके बाद में आगे चलेंगे, ये है क्लास टेंथ की। ठीक है, टेंथ क्लास में वैसे कई बार बता चुका हूं कि आपका एक साल या आपका एक दिन कुछ भी डिसाइड नहीं कर सकता दोस्तों। ठीक है, आपका एक साल आपका जीवन डिसाइड नहीं कर सकता, आपका एक दिन आपका जीवन डिसाइड नहीं कर, कर सकता, आपका एक फेलियर से आपका जीवन नहीं बदल सकता। तो देखिए क्लास टेंथ में, क्लास टेंथ में मेरे 42% है। कितने? 42% है। एट्थ क्लास में फेल, ठीक है, फिर दोबारा में पास करके छप्पन प्रतिशत, फिर टेंथ क्लास में 42%। ठीक है, तो मतलब ये हमारा रिजल्ट रहा है एजुकेशन का। तो बहुत सारे बच्चे अभी भी मेरे से पूछते हैं कि सर ग्रीस वाले फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते। तो दोस्तों मेरे कहीं ग्रीस नहीं है, लेकिन अगर आपके ग्रीस भी है तो आप फॉर्म भरिए, तैयारी करिए, जीवन में आगे बढ़ने की सोचिए। ठीक है, आप बिल्कुल आगे बढ़ सकते हो। ये कतई नहीं है कि आप अगर टेंथ क्लास में नाइन्थ क्लास में कमजोर हो, वो कुछ मायना नहीं रखता। अब आगे देखिए, ठीक है, आगे वो नाटकों में बोलते हैं, चलिए देखिए आगे। तो अब आगे देखिए, ये मेरी ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट। ठीक है दोस्तों, जब हमें बुद्धि आई थी, यानी इस टाइम पे जाके हमें बुद्धि आ गई थी और पढ़ने लग गए थे, यहाँ पर हमारे बने थे बहत्तर परसेंट। कितने? सेवेंटी टू परसेंट। अब देखिए एट्थ क्लास फेल, फिर दोबारा में बने हमारे छप्पन प्रतिशत। टेंथ में हम एक बार में पास हो गए बयालीस प्रतिशत, और फिर ट्वेल्थ में बहत्तर प्रतिशत। यानी इस दिन से हम पढ़ाई करने लग गए थे। तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि जब उठे तब सवेरा, कभी जिंदगी में ये मत सोचो कि मैंने अब तक नहीं किया, अब तक नहीं किया, अब कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, एट्थ क्लास में जो इंसान ऐसा था, टेंथ में ऐसा था, आज आपके सामने खड़ा है, आप सब जानते हो, आगे भी बताएंगे इसके बारे में। तो ट्वेल्थ क्लास में हमने बहुत मेहनत की थी और कितने परसेंटेज बना लिए, बेहतर। इसीलिए मैं बोलता हूँ, एक दिन अगर आप किसी एग्जाम में फेल हो गए कभी निराश ना होइए, किसी क्लास में फेल हो गए निराश नहीं हो, आपके कम प्रतिशत निराश नहीं होइए। अच्छे अच्छे परसेंटेज वालों को हमने पीछे छोड़ा है। कैसे छोड़ा आप देखिए आगे। इसके बाद में ये बीएड फर्स्ट ईयर की है, इसमें भी काफ़ी अच्छे परसेंटेज है मेरे बीएड। उसके बाद में ये बीएड सेकेंड ईयर की है, इसमें भी मेरे 78% है। उसके बाद में दोस्तों ये वो समय है जब मैं तैयारी करता था, किसकी, sscgd की। ये तब की पिक है जब मैं sscgd की तैयारी करता था। दोस्तों एक चीज़ और बता दूं कि ये देखो, ये जूते आपको सही से नहीं दिख रहे होंगे, दो सौ रुपये के जूते हैं। तो जो इंसान तैयारी करता है ना, उसके सौ रुपये के जूते बहुत, तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं जूते कौन से ले, जूते ये मैटर नहीं करते, आपकी जांघों में दम होना चाहिए, आप में दम और हिम्मत होनी चाहिए, आप कुछ भी कर सकते हैं। ये मेरी जब तैयारी के लिए रनिंग करने जाते थे sscgd के, उस समय की पिक है, ठीक है। और बहुत ही गरीब स्थिति से गुजरे हम भी, ठीक है, कोई बड़े भारी वो नहीं थे हम परसेंटेज, बहुत ही गरीब स्थिति से गुजरे। ये पिक दे के आपको काफ़ी कुछ जाहिर हो ही रहा होगा, ठीक है। तो ये उस समय के जब सुबह सुबह रनिंग करने के लिए जाते थे, ठीक है। और कीपैड वाले मोबाइल से फोटो ली गई है, स्पाइस के मोबाइल से, ठीक है। तो ये उस समय की है। तो जूते कोई मायने नहीं करता कि आपने कौन से जूते पहन रखे हैं, ठीक है, जूते कभी मायने नहीं करते। अगर आप तैयारी कर रहे हो, आपको हिम्मत है, तो आपको कोई पीछे नहीं छोड़ सकता, ठीक है। ये आप देख सकते हो, इस समय हमने वो दिन भी जिए हैं जब दूसरों के घर पे जा जाके, यानी टीवी और जो जंगलों खिड़की से देखते हैं ना छोटे बच्चे, अभी आपने कहीं कोई फोटो वायरल हो जाती है तो अभी देखा होगा, हमने वो दिन जिए हैं कि पीछे से जाके किसी के घर में टीवी ऐसे झुक झुक के देखी है हमने, ठीक है। तो दिन आप बदल सकते हो मेहनत करके, ठीक है, गरीबी हटा सकते हो, अपनी कमजोरियां हटा सकते हो, कैसे, मेहनत करके। तो हमेशा हिम्मत बड़ी होती है इस दुनिया में, सबसे बड़ी अगर कोई चीज़ है वो है हिम्मत, ठीक है। और सबसे छोटी चीज़ है वो है कमजोरी। अगर कोई इंसान अपने आप को कमजोर समझता उससे मूर्ख कोई नहीं है। इसलिए हिम्मत रखना हमेशा जिंदगी में और डटकर मुकाबला करना किसका, समस्याओं का। तो ये वो दिन थे जब तैयारी कर रहा था मैं, ले प्रभु का नाम, ये भी उसी टाइम की है, उसके कुछ दिन बाद में की जब प्रभु का नाम लेके sscgd का एग्जाम दिया था। और ये देखो sscgd ये मेडिकल के समय की है, जब पहली बार मैं sscgd का मेडिकल देने गया था, ये उस समय की है, ठीक है। sscgd का जब मेडिकल दिया था, ये मेडिकल के समय की है। आपने भी फोटो खिंचाओगे जब मेडिकल देने जाओगे तो फौजियों के साथ में फोटो पक्की खिंचाओगे, ये हमने भी फोटो खिंचाई थी, ठीक है। और जिस दिन खिंचाई थी उस दिन सोचा था एक दिन इसको पहनेंगे, और पहन के बताइए। देखिए आगे, ये इस दिन था, ये सबसे बड़ा दिन था हमारे, जिस दिन हम किसमें सेलेक्ट हो गए थे, sscgd में हमारा क्या हो गया था, सिलेक्शन हो गया था। क्या हो गया था, सिलेक्शन हो गया था sscgd में हमारा, ठीक है, sscgd में सिलेक्शन हो गया। तो ये हमारे लिए सबसे बड़ा दिन था जिस दिन हम sscgd में सेलेक्ट हो गए, ठीक है। आप भी एक दिन हो जाओगे, वो दिन आपको पता चलेगा कितना प्राउड फील होता है अपने आप को, ठीक है। उसके बाद में देखिए, ये उस समय का जब मैं sscgd में सेलेक्ट हुआ था, उसके आसपास के दिन का ये समय जब तैयारी भी मैं करवाता था कोचिंगों में, जब मेरी खुद की कोचिंग थी और उसमें तैयारी करवाता था मैं, ये उस समय की फ़ोटो है, ठीक है। ये जब मैं पहली बार जब ज्वाइन करने गया था सीआरपीएफ के कैंप कादरपुर गुड़गांव जीसी में, उस दिन की पिक है, जब फर्स्ट टाइम 21 मार्च को, किस डेट को ज्वाइन किया था मैं सीआरपीएफ, 21 मार्च 2017। अभी 4 साल पूरे हो गए थे, इस बार 21 मार्च 2021 को मेरे कितने ईयर पूरे हो गए, 4 साल पूरे हो गए थे। और वो पहला दिन है जिस दिन इन फौजी भाइयों के साथ में फोटो खिंचाई थी, ठीक है। ये पहला दिन था जब गुड़गांव में गए थे और ज्वाइनिंग करके आए थे और ये डॉक्यूमेंट्स वहाँ फॉर्म भर के आए थे उसके हाथ के, ठीक है। तो ये दिन काफ़ी बड़ा दिन था हमारे लिए। हम चाहते हैं कि आपको भी ये दिन बहुत जल्दी नसीब हो और तैयारी करो, अपने माँ बाप का सपना पूरा करो, तो ये दिन आपको भी बहुत जल्दी नसीब हो दोस्तों। उसके बाद में फर्स्ट टाइम वर्दी पहनी थी, देखो नाइट में वर्दी मिली थी और उसी टाइम उसी टाइम वर्दी पहन के फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, डीपी सब जगह यही फोटो थी। अभी ये फोटो देख के लग रही होगी बहुत खतरनाक, लेकिन एक समय था कि यही फोटो थी सब जगह, व्हाट्सएप पे सब जगह यही फोटो थी। मतलब ये ट्रेंडिंग में थी, एक टाइम था, अभी ट्रेंडिंग में नहीं है। एक दिन ये ट्रेंडिंग में थी क्योंकि जिस दिन पहली बार वर्दी मिली थी तो उस दिन ये ट्रेंडिंग में थी, ठीक है। ये पहला, पहली बार जब वर्दी मिली थी तब की। ये ट्रेनिंग टाइम की कुछ पिक्स है, ठीक है। ये देखो काले भूत हो गए थे ट्रेनिंग में किस प्रकार से, और ये ट्रेनिंग टाइम की कुछ पिक्स है। ये देखो बर्फीली वादियों में, जंगल ट्रेनिंग में मैगी खाते हुए, कमांडो ट्रेनिंग। ये देखो ट्रेनिंग के कुछ हिस्से, जब आप करने जाओगे ना आपको पता चलेगा किस प्रकार से वहाँ पर आपको ऐसे कीचड़ों में नहवाया जाएगा। आपको अच्छे से देखो पहचानो, ये रहा मैं, ये वाला पहचानो, इस पिक में कहाँ पर हूँ मैं, देखें ये देखो ये वाला कीचड़ में भी हंस रहे हैं।
ये ट्रेनिंग में जब ट्रेनिंग आउट हुए थे तो ट्रेनिंग में बेस्ट इन वेपन हैंडलिंग का मुझे रिवॉर्ड मिला था। मतलब ट्रेनिंग में एक ट्रेनिंग बेच में केवल नौ बंदों को मिलता है, तो उनमें से हमको भी मिला था, ठीक है। ये वो रिवार्ड की है, ये उसका प्रशस्ति लेटर है। ये बहुत सारे बोलते हैं कि सर आप कोई तो आपके बारे में बोलते हैं कमांडो नहीं है, तो देख लीजिए कमांडो ट्रेनिंग की है और यहाँ पर हूँ मैं, अगर आप पहचान सकते हो तो यहाँ पर हूँ मैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर आपके बारे में बोलते हैं कमांडो है कि नहीं है, तो ये देख लीजिए कमांडो बेच की ट्रेनिंग, ये यहाँ पर हूँ मैं। ये कमांडो ट्रेनिंग के दौरान हमने जीते थे पाँच एक निकल डिप्स में, पुशअप में, बीम में, इनमें हम सबसे टॉप मारे थे, हाईएस्ट निकल डिप्स मारे थे हंड्रेड, ये मारी थी पुशअप मारी थी शायद ट्वेंटी वन, और एक और मारे थे पता नहीं क्या था, फिजिकल का एक इवेंट और था बी ओ सी ऐसा कुछ, उसमें टॉप आने की वजह से। ये I P S अधिकारी है जिनसे हाथ मिला रहे हैं। हमें निंदा नहीं चाहिए और एक भी आतंकी जिंदा नहीं चाहिए। तो दोस्तों ध्यान रखना ज़िंदगी में हमेशा कि बुरा समय ये इंसान को मजबूत बनाता है, ना कि कमज़ोर, ठीक है। अगर आपका समय थोड़ा सा बुरा चल रहा है तो हिम्मत दिखाइए, ठीक है। जो इंसान हिम्मत रखता है उसका कोई बाल बांका भी नहीं कर सकता। इस दुनिया में बहुत ही बड़ी बड़ी परेशानियाँ, लेकिन आपकी मेहनत, आपकी हिम्मत, हमेशा ज़िंदगी में थोड़ा बहुत कुछ कर, करने के लिए बहुत सारे कष्ट उठाने पड़ते हैं। किसी की भी परिस्थितियाँ प्रतिकूल नहीं, हमेशा अनुकूल नहीं होती है, प्रतिकूल ही होती है, ठीक है। हर एक इंसान, किसी भी इंसान को देख लेना, उसका कुछ ना कुछ उसके पैरों में छाले होंगे, और जितने पैरों में छाले होंगे उतने उसके सितारे बुलंद होंगे। तो आपके आज पैरों में छाले हैं तो दिल लगा के, मेहनत लगा के पढ़ाई करनी है, जो आपका मुकाम है वो हासिल करना है, ठीक है। हमने बहुत दिन भी देखे हैं, आज आपके सामने खड़ा हूँ, ये दिन भी आप देख रहे हो, ठीक है। तो ये कितना प्राउड चीज़ है अपने आप के लिए। हाँ, हम आज भी बॉलीवुड star नहीं है या कोई star नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन हम जहाँ से निकले हैं ना, वहाँ से, वहाँ से अगर यहाँ पर पहुँचे तो हमारे लिए इससे मतलब गर्व की बात और कोई हो नहीं सकती। तो अपने आप पे प्राउड करना है या अपने घर वालों को प्राउड कराना, अपने माँ बाप का नाम करना है, तो आपको करना क्या है, जिस ज़िंदगी आप जी रहे हो इसको चेंज करना है, तो उसके लिए आपको मेहनत करनी है। और उसके लिए एक ही मंत्र है कि अभी प्रेजेंट टाइम पे आप एजुकेशन पे फोकस करो, अच्छे से पढ़ाई करो, दिल लगा के पढ़ाई करो, ठीक है। चाहे sscgd की तैयारी करो, आर्मी की तैयारी करो, आरपीएफ कांस्टेबल करो, सीपीओ की तैयारी करो, किसी कलर की तैयारी करो, बैंक कलर की तैयारी करो, ऑफिसर की तैयारी करो, यूपीएससी की तैयारी करो, किसी की भी तैयारी करो, लेकिन दिल लगा के करो और अपने माँ बाप का सपना अवश्य पूरा करो दोस्तों, ठीक है। तो ये कुछ हमारी जर्नी थी जो आपको दिखा दी है। तो हम चाहते हैं कि कुछ दिन बाद में आपकी भी इस प्रकार की जर्नी हो, आप भी दिखाओ हमारे साथ में, और ज़रूर मोटिवेशन मिलेगा। मेरे ख्याल से मैं कोशिश किया हूँ, इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि अभी लॉकडाउन का समय है, बहुत सारे बच्चे डिप्रेस हो रखे हैं, डिमोनिट जो मोटिवेशन उनका बढ़ाने के लिए डिमोटिवेट हो रखे हैं, तो उनका मोटिवेशन बढ़ाने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो इसका पर्पज सिर्फ यही है, ना कि ये दिखाना कि भाई मैं क्या था क्या हूँ, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि मेहनत करना निरंतर, आप कहाँ से कहाँ पहुँच जाओगे। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।